हेलो बच्चों, पढ़ाई से प्रतियोगिता तक के कार्यक्रम में Mission Shikshan Samvad टीम आप सभी बच्चों का स्वागत करती है। बच्चों, आज हम इस कार्यक्रम के अंतर्गत जवाहर नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा प्रैक्टिस पेपर सेट सेवन को पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, जब आपके सामने पेपर आता है तब उसमें कुछ निर्देश दिए हुए होते हैं कि जैसे कि प्रश्न संख्या एक से पंद्रह में दिए गए वाक्यों में उचित विकल्प की सहायता से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इस तरीके से उसमें प्रश्न दिए होते होते हैं। चलिए हम आज के इस पेपर का पहला प्रश्न देखते हैं कि हमसे क्या पूछा गया है। यह कार्य और इसके आगे, यह कार्य के आगे यहाँ रिक्त स्थान है और आखिर में है दे दिया गया है, यानी कि हमें इस वाक्य को पूरा करना है। इसे मना नहीं किया जा सकता। अब यहाँ पर चार उत्तर दिए हुए हैं। पहला उत्तर है आवश्यक, दूसरा उत्तर है ज़रूरी, तीसरा है अनिवार्य और चौथा है अवश्य। तो बच्चा हम देखते हैं अगर हम आवश्यक रखेंगे यहाँ पर तो यह हमारा गलत हो जाएगा, ज़रूरी अगर रखेंगे तो यह हमारा गलत हो जाएगा और अवश्य रखेंगे तो यह हमारा वाक्य जो है बिल्कुल गलत हो जाएगा। जैसे हम अवश्य रख कर देखते हैं कि यह कार्य अवश्य है, इसे मना करना, मना नहीं किया जा सकता। तो देखिए ये अधूरा सा वाक्य लग रहा है। अगर बच्चों हम यहाँ पर जो हमारा सी वाला जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है और यही हमारा उत्तर है। अगर हम यहाँ पर इस रिक्त स्थान में अनिवार्य शब्द को भरेंगे तो ये हमारा जो है वाक्य पूर्ण हो जाएगा। जैसे यह कार्य अनिवार्य है, इसे मना नहीं किया जा सकता, क्योंकि अनिवार्य कार्यों को हमेशा मना नहीं किया जा सकता, करना ही होता है। बच्चों इसका दूसरा प्रश्न भी है। ऐसे ही एक वाक्य दिया हुआ है, इसमें भी रिक्त स्थान है, उसे भरकर पूरा करना है। चलिए वाक्य देखते हैं। राहुल के साथ, अब डैश डैश दिया हुआ है यानी कि रिक्त स्थान है, हो जाता है, मत करो, वह जल्दी ही गंभीर हो जाता है। यानी कि राहुल के साथ ऐसा क्या ना करें कि वो जिससे गंभीर ना हो, है ना। पहला इसका उत्तर दिया हुआ है उपहास, दूसरा उत्तर दिया हुआ है परिहास, तीसरा है हास और चौथा है छेड़छाड़। तो पहला इसका अगर हम बी उत्तर देखते हैं तो बी परिहास भी गलत है, क्योंकि ये उड़ाया जाता है किसी का, किसी की, किसी को हम जलील करते हैं या रुसवा करते हैं। इसका जो सी वाला ऑप्शन है हास, वो भी गलत है और डी वाला ऑप्शन भी गलत है छेड़छाड़, लेकिन ए वाला ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है और यही हमारा उत्तर है उपहास। यानी राहुल के साथ उपहास हो जाता है, मत करो, वह जल्दी ही गंभीर हो जाता है, है ना। उसके साथ उपहास यानी कि मजाक उड़ाना।
किसी का। चलिए अब इसका तीसरा प्रश्न देखते हैं हम कि आज आपने अच्छा कार्य किया, इसीलिए तुम्हें रिक्त स्थान दिया हुआ है, दिया जाएगा। अब क्या दिया जाएगा? इन्होंने चार ऑप्शन दिए हैं। क्या धन दिया जाएगा, दूसरा है पारितोषिक, तीसरा है पुरस्कार और चौथा है दंड। अगर हम कोई अच्छा कार्य करते हैं तो डी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल गलत है, क्योंकि दंड नहीं दिया जा सकता। अगर हम कोई अच्छा कार्य करते हैं तो उसके लिए ज़रूरी नहीं कि उसके लिए किसी को धन दें। दूसरा भी ऑप्शन, बी वाला ऑप्शन भी हमारा गलत है कि पारितोषिक, लेकिन सी वाला ऑप्शन जो है वो हमारा सही है, पुरस्कार। यदि कोई मनुष्य अच्छा कार्य करता है तो उसके लिए उसे पुरस्कृत किया जाता है। इसका चौथा प्रश्न हम देखते हैं कि उसे अपने आप का विधायक होने का, अब यहाँ रिक्त स्थान है और है दे दिया गया है। अब इसी वाक्य को हमें पूरा करना है। पहला प्रश्न है इसका, पहला उत्तर है इसका कि अभिमान, दूसरा है अहंकार, तीसरा है मान और चौथा है सम्मान। उसे अपने आप का विधायक होने का अभिमान, ये गलत है, मान ये भी गलत है, सम्मान ये अच्छे कार्यों से जुड़ा हुआ है, ये भी गलत है। यदि हम इस वाक्य में अहंकार भरेंगे, यानी कि बी वाला ऑप्शन अगर हम भरेंगे कि उसे अपने आप का विधायक होने का अहंकार है, तो ये हमारा वाक्य क्या होगा, पूरा हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा बी वाला ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। अब इसका आगे प्रश्न हम देखते हैं। आए हुए मेहमानों का अब रिक्त स्थान है, करो। अब क्या करना चाहिए? पहला ऑप्शन है अभिनंदन, दूसरा है आदर, तीसरा है स्वागत और चौथा है उपहास। तो पहला जो है अभिनंदन, ये गलत है, आदर ये गलत है और चौथा जो है उपहास वो गलत है। लेकिन तीसरा जो ऑप्शन है हमारा कि स्वागत, क्योंकि मेहमानों का स्वागत किया जाता है, ना अभिनंदन किया जाता है, ना आदर किया जाता है, ना उनका उपहास उड़ाया जाता है, है ना। तो हमारा सी वाला ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है कि आए हुए मेहमानों का स्वागत करो, तो इससे हमारा वाक्य जो है वो पूर्ण हो जाएगा। अब इसका छठा प्रश्न अगर हम देखते हैं कि यथाशक्ति में कौन सा समास है, तो पहला है कर्मधारय समास, दूसरा है तत्पुरुष समास, तीसरा है द्वंद्व समास और चौथा है अव्ययीभाव समास। तो बच्चों हम देखते हैं कि पहला कर्मधारय समास इसमें नहीं है, तत्पुरुष समास भी नहीं है, इसमें द्वंद्व समास भी नहीं है, लेकिन डी वाला ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल सही है कि अव्ययीभाव समास। चलिए अव्ययीभाव समास क्यों है इसका हम सॉल्यूशन देख लेते हैं।
बच्चों, अव्ययी भाव समास जो होता है, जिस सामासिक पद का पहला पद है ना, क्योंकि कुछ पद जुड़कर एक वाक्य बनता है और तो पहला पद, इसका जो सामासिक जो पद होता है उसका जो पहला पद होता है वो प्रधान होता है और दूसरा पद जो होता है वो क्रिया विशेषण अव्यय होता है। तो अव्यय तो उसे क्या कहते हैं, अव्ययी भाव समास कहते हैं, जैसे यथाशक्ति, यथास्थान आदि। अब इन शब्दों में जो है यथा अव्यय का प्रयोग किया गया है। अव्यय वे शब्द होते हैं जो क्रिया विशेषण में पहले लगाए जाते हैं और वो जो है उस शब्द का अर्थ बदल देते हैं। तो यहाँ पर यथाशक्ति में, शक्ति में क्या लगा हुआ है, यथा लगा हुआ है और ये यथा जो है अव्यय है, अव्यय शब्द है। और जब किसी सामासिक पद में अव्यय शब्द लगाए जाते हैं तो वो उसका अर्थ बदल देते हैं और इन इन शब्दों के पहले पद में यथा अव्यय का प्रयोग करने के कारण ये जो है अव्ययीभाव समास बन गया है। अब इसका सातवां प्रश्न अगर हम देखते हैं कि त्रिभुज शब्द में कौन सा समास है। पहला इसका उत्तर दिया हुआ है षष्ठी तत्पुरुष समास, दूसरा है अव्ययीभाव समास, तीसरा है मध्यम पदलोपी और चौथा है द्विगु समास। तो बच्चों पहला इसका उत्तर गलत है, बी वाला भी गलत है, तीसरा वाला भी गलत है, लेकिन चौथा वाला जो यानी कि डी वाला जो ऑप्शन है वो हमारा बिल्कुल सही है और यही हमारा उत्तर है। चलिए ये जो है त्रिभुज में जो है द्विगु समास है। अब हम ये देख लेते हैं कि द्विगु समास किसे कहते हैं। बच्चों द्विगु समास में यानी कि जिस समास का पहला पद जो होता है वो संख्यावाचक होता है और दूसरा पद जो होता है वो संज्ञावाचक होता है, तो उसे क्या कहते हैं, द्विगु समास कहते हैं। जैसे चौराहा यानी कि चार राहों का समाहार। अगर हम इनको टुकड़ों में विभाजित करेंगे तो चार चार राहों का समाहार, जैसे त्रिभवन है यानी कि तीन भवनों का समाहार। तो यहाँ पर क्या हो गया त्रिभुज में, द्विगु समास। अब इसका अगला प्रश्न हम देखते हैं कि यह कविता भाव को प्रकट करती है, वाक्य का शुद्ध रूप क्या होगा। ये जो है वाक्य शुद्धियाँ हैं। अब हमें सही वाक्य को छांटना है। पहला अगर हम वाक्य पढ़ते हैं कि यह कविता अनेकों भाव प्रकट करती है तो यह हमारा बिल्कुल गलत लग रहा है, जिसको हम काट देते हैं। दूसरा है कि यह कविता भावों को प्रकट करती है। तीसरा है कविता में भावों को प्रकट करती है, तो सी हमारा बिल्कुल गलत हो गया। चौथा है कविता भाव प्रकट करती है, तो ये भी हमारा गलत हो गया। अब हमारा यहाँ बचा बी।
तो हमारा यही हमारा उत्तर है कि ये जो यहाँ पर वाक्य दिया हुआ है, ये बिल्कुल सही है, इसकी वर्तनी बिल्कुल सही है कि यह कविता भावों को प्रकट करती है। अब इसका नवा प्रश्न अगर हम देखते हैं कि कृष्ण के अनेकों नाम हैं, वाक्य का शुद्ध रूप है। अब देखिए, गलत वाक्य ऊपर दिया हुआ है, लेकिन इसका हमें सही रूप छांटने के लिए कहा है। पहला ऑप्शन है कि कृष्ण को अनेकों नाम हैं तो यह हमारा बिल्कुल गलत हो गया। दूसरा है, कृष्ण के अनेक नाम हैं। तीसरा है, कृष्ण अनेकों नाम से ज्ञात हैं तो सी वाला ऑप्शन भी हमारा बिल्कुल गलत हो गया। और डी वाला अगर ऑप्शन का हम देखते हैं कि कृष्ण के अनेक नामों से ज्ञात हैं तो ये भी हमारा गलत है। अब हमारा कौन सा बचा? बी वाला ऑप्शन बचा कि कृष्ण के अनेक नाम है तो ये वाक्य जो है वो बिल्कुल सही है। हमने इन दोनों प्रश्नों में देखा एट और नाइन में देखा कि यहाँ पर जो है वाक्य की अशुद्धि संबंधी दिए हुए हैं। अब इसका दसवां प्रश्न अगर हम देखते हैं कि शौक है कि आपके पत्र का जवाब नहीं दिया, वाक्य का शुद्ध रूप क्या है है ना? देखिए, उन्होंने वाक्य जो है अशुद्ध दे दिया है कि शौक है कि आपके पत्र का जवाब नहीं दिया। पहला है चिंता है कि आपके पत्र का जवाब नहीं दिया, तो ये गलत है, किसी को चिंता ही नहीं होती है। दूसरा है पत्र का जवाब देना ज़रूरी नहीं है, ये भी गलत है। डी वाला अगर हम ऑप्शन देखते हैं, संतप्त हूँ कि आपके पत्र का जवाब नहीं दिया, तो ये हमारा गलत है। अब हमारा कौन सा ऑप्शन बचा? सी वाला ऑप्शन बचा, जो हमारा उत्तर है कि खेद है कि आपके पत्र का जवाब नहीं दिया, तो ये वाला वाक्य जो है हमारा बिल्कुल शुद्ध है और यही हमारा उत्तर है। बच्चों, आगे हम देखते हैं कि 11 से 15 तक के प्रश्न किस प्रकार से आते हैं, कि थोड़ा सा इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं कि प्रश्न संख्या 11 से 15 इस खंड में अनुच्छेद है। अनुच्छेद पर पाँच प्रश्न दिए हुए हैं। अनुच्छेद को सावधानी से पढ़ना है और उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। प्रत्येक प्रश्न के चार संभावित उत्तर दिए गए हैं, जिनकी क्रम संख्या एक, दो, तीन, चार है। इनमें से कोई एक उत्तर ही सही है। आपको सही उत्तर चुनकर उसकी क्रम संख्या उत्तर पत्रिका में संबंधित प्रश्न संख्या के सामने दिए गए बॉक्स में लिखनी होती है। तो चलिए अनुच्छेद को पढ़ते हैं। एक हाथी दिन के 16 से 18 घंटे खाना खाते हुए बिताता है। एक पूर्ण विकसित हाथी प्रत्येक दिन एक वन थ्री सेवन किलोग्राम से अधिक, यानी कि एक सौ सैंतीस किलोग्राम से अधिक खाना खा सकता है। हाथी शाकाहारी पशु है। वे पत्तियाँ, कोमल डंठल, जंगली झाड़ियों और पेड़ों के फलों को खा जाते हैं। भारतीय हाथी बाँस के पौधों, पौधे खाना पसंद करते हैं। क्या खाना पसंद करते हैं भारतीय हाथी? बाँस के पौधे, बाँस के पौधे खाना पसंद करते हैं। हाथी भोजन और पानी के लिए खोदने तथा पेड़ों की छाल चीरकर अलग करने के लिए अपने दांतों का उपयोग करते हैं। वे अपनी सूंड का उपयोग भोजन को अपने मुँह में रखने के लिए करते हैं। ये सब आप सभी ने देखा होगा कि हाथी जो है वो सूंड से खाता है। हाथी किसी पेड़ को इतना झुका सकता है कि उसका बच्चा उसकी पत्तियाँ खा सके। एक वयस्क हाथी एक दिन में 18 से 26 गैलन पानी पी सकता है। हाथी प्राय किसानों की फसलें बर्बाद कर देते हैं। उन्हें गन्ने खाना बहुत पसंद है, इसलिए किसानों को खेतों की रक्षा करनी पड़ती है। जब हाथियों को देखते हैं तो ज़ोर-ज़ोर से बहुत शोर करते हैं। कभी तो वे भाग जाते हैं, पर प्राय वे कोई चिंता नहीं करते। वे खेतों में आ जाते हैं और गन्ने उखाड़ते हैं। हमें अपने वनों की रक्षा करनी होगी ताकि हाथियों को उनका भोजन वहीं मिल जाए। तब वे खेतों में नहीं घुसेंगे और फसलों को नष्ट नहीं करेंगे। मनुष्य को और पशुओं को खुशी के साथ साथ खुशी से साथ साथ रहना चाहिए। चलिए अब हम इसका प्रश्न देखते हैं कि हमसे इसमें क्या प्रश्न पूछा गया है। पहला इसका प्रश्न है ग्यारहवा कि हाथी एक दिन में कितने घंटे खाने में बिताता है। पहला ऑप्शन है कि 10 से 12 घंटे, दूसरा है 14 से 16 घंटे, तीसरा है 12 से 16 घंटे और डी वाला जो ऑप्शन है 16 से 18 घंटे। तो पहला वाला ऑप्शन देखते हैं तो वो गलत है, बी वाला ऑप्शन भी गलत है हमारा, सी वाला ऑप्शन भी गलत है, लेकिन ये जो डी वाला ऑप्शन है बच्चों ये बिल्कुल सही है कि एक हाथी कितने घंटे बिताता है खाने में, 16 से 18 घंटे खाने में बिताता है। इसका दूसरा प्रश्न देखते हैं कि हाथियों को शाकाहारी क्यों कहा जाता है। इसके ऑप्शन देखते हैं, उत्तर देखते हैं इसके कि वे केवल सब्जी और फल खाते हैं इसीलिए, कि वे केवल पत्तियाँ और घास खाते हैं क्या इसीलिए, वे पत्तियाँ फल और पौधे खाते हैं क्या इसीलिए, वे केवल पेड़ों और फलों को खाते हैं क्या इसीलिए। तो पहला जो है ए वाला ऑप्शन है हमारा वो गलत है, वे केवल सब्जियाँ और फल खाते हैं ये गलत है। दूसरा वाला ऑप्शन भी हमारा गलत है बी कि वे केवल पत्तियाँ और घास खाते हैं। डी वाला ऑप्शन भी हमारा गलत है कि वे केवल पेड़ों और फलों को खाते हैं। अब हमारा कौन सा बचा, सी वाला ऑप्शन बचा कि सी जो है वो हमारा बिल्कुल सही है कि वे पत्तियाँ और फल और पौधे खाते हैं, इसलिए हाथियों को शाकाहारी कहा जाता है। अब इसका तीसरा प्रश्न हम देखते हैं कि भारतीय हाथी क्या करना पसंद करते हैं। पहला है गन्ने खाना, दूसरा है शोर करना, तीसरा है फसल उजाड़ना और चौथा है दूसरे पशुओं को खाना। तो बी वाला अगर हम ऑप्शन देखते हैं शोर करना तो ये गलत है।
तीसरा वाला ऑप्शन देखते हैं, फसल उजाड़ना, ये गलत है। चौथा है, दूसरे पशुओं को खाना, ये गलत है, हाथी कभी पशु नहीं खाता है। लेकिन अब हमारा बचा ए वाला ऑप्शन बचा, जो बिल्कुल सही है कि भारतीय हाथी क्या करना पसंद करते हैं, गन्ने खाना पसंद करते हैं। अब इसका हम चौदहवां प्रश्न देखते हैं, यानी कि इस अनुच्छेद का चौथा प्रश्न कि अपनी फसलों से हाथियों को भगाने के लिए किसान क्या करते हैं। पहला इसका उत्तर दिया है कि उनके पीछे भागते हैं, दूसरा है उन पर बंदूक चला देते हैं, तीसरा है शोर मचाते हैं और चौथा है खेतों के चारों ओर दीवार बना देते हैं। पहला अगर हम उत्तर देखते हैं कि उनके पीछे भागते हैं तो ये गलत है। बी वाला उत्तर देखते हैं कि उन पर बंदूक चला देते हैं तो ये गलत है। डी वाला ऑप्शन अगर हम देखते हैं कि खेतों के चारों ओर दीवार बना देते हैं तो ये गलत है। तो अब हमारा कौन सा बचा, सी वाला ऑप्शन हमारा बचा, जो हमारा उत्तर है कि वो क्या करते हैं किसान, शोर मचाते हैं। तो ये हमारा, यही हमारा उत्तर है। अब इसका आखिरी प्रश्न अगर हम देखते हैं कि निम्नलिखित में से नष्ट करना का विलोम शब्द क्या है। इस अनुच्छेद में नष्ट करना आया है, उसका विलोम शब्द कौन सा है। पहला है शोर करना, दूसरा है विरोध करना, तीसरा है भगाना और चौथा है रक्षा करना। तो पहला है शोर करना गलत है, दूसरा है विरोध करना गलत है, तीसरा है भगाना वो भी गलत है और चौथा है रक्षा करना, ये बिल्कुल सही है कि नष्ट करना का जो है उल्टा जो है विलोम शब्द जो है वो रक्षा करना होता है। तो बच्चों आज का ये वीडियो आपने देखा, शीट क्रमांक सेवन का सार आपने इस वीडियो के माध्यम से देखा, पढ़ा। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद। बच्चों आप इन वीडियो को अवश्य देखिएगा और गृह कार्य के रूप में भी इस शीट को निकलवा कर आप गृह कार्य कर सकते हैं। बार बार यदि आप इस वीडियो को देखेंगे तब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो यह आपके सामने वीडियो एकदम आ, आ जाएगा और आपको ध्यान आ जाएगा कि ये प्रश्न हमने, अगर इसमें से कोई प्रश्न आता है आपके इम्तहान में तो आपको फ़ौरन याद आ जाएगा कि इसका उत्तर ये था। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद।